हेलो नमस्कार दोस्तों। दोस्तों मैं सुरेंद्र सिंह आज आप सभी पीएफ मेंबर का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज हम आपको बताएंगे कि यदि आप PF ka Advance Pesa एक से दो दिन के अंदर अपने पीएफ अकाउंट के अंदर आप किस प्रकार से प्राप्त कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आपको सिर्फ मेरे बताए अनुसार ही सारे स्टेप को फॉलो करना होगा, तभी आप सारे एक से दो दिन के अंदर ही अपने पीएफ का पूरा पैसा अपने अकाउंट में प्राप्त कर सकते हैं। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों आगे मैं वीडियो में बताने से पहले बताना चाहता हूँ, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब के साथ ही दोस्तों यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरूर करना, ताकि मैं आपको इस प्रकार की हेल्पफुल वीडियो लाता रहूँ। तो अब मैं आपको आगे मोबाइल स्क्रीन पर लेकर चलता हूँ।
दोस्तों PF ka paisa nikalne के लिए सबसे पहले आपको गूगल पर जाना है, वहां जाकर आपको U A N login search करना है। सर्च करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। इसमें ऊपर वाला जो EPFO का ऑफिशियल ऑप्शन है उसको आपको ओपन होता है। मैं इसको दबाकर ओपन कर लेता हूँ। ठीक है दोस्तों, देख सकते हैं आपके सामने है EPFO की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन होके आ गई है। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको UAN number, password, captcha code तीनों चीज़ यहाँ पर फिल करनी होगी। ठीक है दोस्तों, उसके बाद यहाँ पर साइन इन पर दबाना है। तो दोस्तों मैं आपको तीनों चीज़ फिल करके मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, मैंने तीनों चीज़ों को यहाँ पर फिल कर लिया और साइन इन पे दबाता हूँ। दोस्तों जैसे साइन इन पे दबाता हूँ तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन आ जाएगा, इसमें लेटर पे दबा देता है। उसका दोस्तों आपको पीएफ में ऑनलाइन PF ka paisa nikalne के लिए सबसे पहले ऑनलाइन सर्विस पे जाना है। उसके बाद क्लेम फॉर्म इकतीस उन्नीस टेन सी और टेन डी वाले ऑप्शन को दबाना होगा। दबाने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ठीक है दोस्तों, इसमें आपका जो भी बैंक अकाउंट नंबर होगा, जिस बैंक अकाउंट की केवाईसी आपने अपने अकाउंट के अंदर कर रखी है दोस्तों, उसी को यहाँ पर फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो मैं आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट नंबर फिल करके मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, तो मैंने इसमें अपना बैंक अकाउंट नंबर फिल कर लिया और वेरीफाई पे दबाना है। ठीक है दोस्तों, वेरीफाई पे दबाने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, इसमें आपको यस पे दबाना है। उसके बाद लास्ट वाला ऑप्शन है, आप देख सकते हैं यहाँ पर लिखा गया है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम, इसको आपको दबाना होगा। ठीक दोस्तों, एक एक चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप बता रहा हूँ, आपको ध्यान रखना है दोस्तों। उसका दोस्तों आपको नीचे और यहाँ पर लिखा हुआ है I want to apply for select claim option, इसको आपको दबाना होगा। दबाने के बाद दोस्तों यहाँ पर PF advance वाला आपको PF ka paisa निकालना है तो वो ऑप्शन आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बिल्कुल ध्यान रखना होगा। ठीक दोस्तों, तभी आप यहाँ पर जल्दी से जल्दी PF ka paisa निकलवा सकते हो। ठीक दोस्तों, तो सेलेक्ट सर्विस के अंदर आपको दबाना होगा। दबाने को दोस्तों जिस भी मेंबर आईडी से आपको PF ka paisa निकालना है उसको यहाँ पर आपको फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों मेरे को जिस भी मेंबर आईडी से पैसा निकालना है मैं उसको यहाँ पर फिल कर लेता हूँ। उसको दोस्तों यहाँ पर सेलेक्ट एडवांस पैरा आपको क्या सेलेक्ट करना होगा। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपको सबसे जल्दी से जल्दी पैसा प्राप्त करने के लिए इनलेस पर आपको दबाना होगा। ठीक दोस्तों, उसका दोस्तों उसका दोस्तों आपको कितना पैसा यहाँ पर निकालना है वो आपको यहाँ पर फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो मैं यहाँ पर पैसा फिल करके मिलता हूँ।
उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एम्प्लॉय एड्रेस डालना होगा, आपका गांव का नाम, गली कौन सी है, स्टेट कौन सा है दोस्तों, सिटी कौन सी है, वो तीनों चारों पांचों चीज़ यहाँ पर सेलेक्ट करनी है और लास्ट में आपको पिन कोड नंबर यहाँ पर फिल करना होगा। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ पर मैं एड्रेस फिल करके मिलता हूँ, तभी मैं आगे आपको बता पाऊँगा। ठीक दोस्तों, मैंने इसमें एड्रेस फिल कर दिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको चूज फाइल, दोस्तों आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, यदि आपके पास चेक बुक है तो चेक को क्या करना होगा, आपका नाम उसमें प्रिंट होना चाहिए और चेक को दोस्तों आपको कैंसिल कर लेना है। ठीक दोस्तों, कैंसिल चेक ही यहाँ पर अपलोड करना है। उसके बाद यदि पासबुक है तो पासबुक में दोस्तों आपको ये चीज़, एक चीज़ को ध्यान रखना है कि आपकी जो भी पासबुक होगी उस पर आपकी जो बैंक है उसकी मोहर होनी चाहिए दोस्तों, उसमें आपका अकाउंट नंबर, नाम सब कुछ क्लियर दिखना चाहिए, तभी दोस्तों यहाँ पर आपका जल्दी जल्दी पीएफ का पैसा आएगा, रिजेक्ट नहीं होगा। ठीक दोस्तों, और जो भी आप अपलोड कर रहे हो उसकी साइज 100 से 500 केबी के बीच में रखनी। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों मैंने पहले से ही यहाँ पर 100 से 500 केबी के बीच में मेरी पासबुक की रख रखी है, तो यहाँ पर चूज फाइल करके मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। ठीक दोस्तों, तो चूज फाइल पर दबाता हूँ, यहाँ पर मैं दोस्तों सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों उसके बाद आपको नीचे मैंने यहाँ पर पासबुक अपलोड कर दिया। उसके बाद आप चेकबुक पर दबाना है। चेकबुक पर दबाने के बाद दोस्तों गेट आधार ओटीपी, इसको आपको दबाना होगा। ठीक है दोस्तों, मैंने ओटीपी गेट आधार ओटीपी वाले ऑप्शन पर दबा दिया है। दबाने के बाद दोस्तों आपके सामने देख सकते हैं यहाँ पर जो भी आपके आधार कार्ड से मोबाइल नंबर रजिस्टर है उस पर ओटीपी चला गया है। ठीक दोस्तों, तो मैं यहाँ पर आपको ओटीपी फिल करके मिलता हूँ। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर मैंने ओटीपी फिल कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर validate OTP submit claim form, इसको आपको दबाना होगा। दबाने के बाद दोस्तों आपको थोड़ा वेट करना है। वेट करने के बाद देख सकते हैं आपके सामने लिखा गया है OTP has been verified, e KYC update and PF advance claim form submitted successfully on unified portal. ठीक दोस्तों, तो आप देख सकते हैं जो भी आपने फॉर्म सबमिट किया है वो सक्सेसफुली यूनिफाइड पोर्टल पर सक्सेस हो सक्सेसफुल सबमिट हो गया है। ठीक दोस्तों, इसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको ऑनलाइन पर जाना है, ट्रैक क्लेम स्टेटस, यहाँ पर आप जाके अपनी जो भी फॉर्म भरा है उसका स्टेटस चेक कर सकते हो। ठीक दोस्तों, यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है online claim submitted at portal. ठीक दोस्तों, यहाँ पर टाइम लिखा हुआ गया है। ठीक दोस्तों, इसके साथ ही आप मेंबर पासबुक पर जाकर भी आप चेक कर सकते हो। ठीक दोस्तों, यदि आपको कोई प्रॉब्लम आए तो मुझे आप मेरे इंस्टाग्राम आईडी उस पर मेरे को मैसेज करके मेरे से पूछ सकते हो। ठीक दोस्तों, तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।